Hello everyone, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. ICMR recruitment 2023 का notification रिलीज हुआ है। regular basis यहाँ भर्ती है, दो अलग-अलग पोस्ट पर भर्ती notification है एंड दोनों पोस्ट के लिए एक पोस्ट पर बैचलर डिग्री एलिजिबल रहेंगे जिन्होंने बैचलर डिग्री ली हुई है, ग्रेजुएशन किया हुआ है, और सेकंड जो पोस्ट रहेगी उसके लिए 10th पास कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। सो 10th एंड ग्रेजुएट दोनों कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज है, regular basis है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा और सारी इंफॉर्मेशन आपको notification के थ्रू क्लियर करती हूँ आगे वीडियो में, सो वीडियो में बनी रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, सारे पॉइंट्स इससे आपको क्लियर होंगे, समझ आएंगे। एंड अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हो तो अप्लाई कीजिएगा और अप्लाई करने से पहले एक बार ICMR की ऑफिशियल साइट पर जाकर के notification चेकआउट कीजिएगा। सो चलिए अभी हम इसका notification देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये notification ओपन किया हुआ है और आप यहाँ देख सकेंगे, online applications are invited for the following post under technical cadre on regular basis at ICMR NIRT Chennai. All India से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये चेन्नई में वैकेंसी है और आपकी पोस्टिंग यहाँ रहेगी। ठीक है, पोस्ट देखेंगे तो टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट, जैसे टेक्निकल असिस्टेंट पर टोटल कितनी पोस्ट है वो हम देखेंगे तो यहाँ पर 60 टोटल पोस्ट टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 60 आई हुई है, लेकिन फिर यहाँ पर डिवाइड की गई है। ठीक है, अब पे मैट्रिक्स लेवल क्या रहेगा तो लेवल 6 से इसमें सैलरी है, 35,400 से स्टार्टिंग सैलरी है। Age limit, upper age limit 30 year रहेगी। ग्रुप बी की टेक्निकल नॉन मिनिस्ट्रियल पोस्ट है। इसके बाद पोस्ट कोड यहाँ, जैसे कि मैंने बताया टेक्निकल असिस्टेंट की 60 पोस्ट है, 60 वैकेंसी है, लेकिन यहाँ पर पोस्ट कोड यहाँ पर अलग देख रहे हैं ना आप, तो ये डिसिप्लिन में अलग-अलग रखी गई है। जैसे अगर आपने microbiology, biotechnology, medical lab technology, इन इसमें अगर आप कर रहे हैं अप्लाई तो इसी से आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए। ठीक है, first class 3 year bachelor degree होना चाहिए। वहीं अगर आप बायोकेमिस्ट्री, केमिकल फार्माकोलॉजी के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर first year bachelor degree, first class 3 year bachelor degree आपकी होनी चाहिए बायोकेमिस्ट्री में, या फिर medical biochemistry and pharmacology, medical pharmacology, clinical pharmacology, biomedical science and medical laboratory, इनमें से। तो ये डिसिप्लिन अलग-अलग है, उसी हिसाब से आपकी ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड रखी गई है। बायो इंफॉर्मेशन में भी है, इसमें भी अगर आप करना चाहें तो इसमें भी आपने बायो इंफॉर्मेशन में ली हुई हो डिग्री, या फर्स्ट क्लास आपने इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी डिग्री ली हुई है, बायो इंफॉर्मेटिक्स, बायोटेक्नोलॉजी, देन आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। ओके, इसके बाद जो नेक्स्ट है, बहुत सारे डिसिप्लिन यहाँ पर हैं 60 पोस्ट में से।
तो इनमें से कोई एक ना एक आपके पास जरूर होगा, आप यहाँ पर देख लीजिए। मैं यहाँ आपको डिसिप्लिन सारे बता देती हूँ। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर में है, स्टेटिस्टिक में है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में है एंड इसके अलावा इलेक्ट्रिकल में है, हेल्थ इकोनॉमिक्स में भी वैकेंसी है एंड मैकेनिक में वैकेंसी है। नेक्स्ट देखेंगे इसमें, तो यहाँ पर नेक्स्ट नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेशन में है, pharmacy, psychology, server administration and social work, sociology, x-ray, veterinary science. तो यहाँ पर ऑल जो बैचलर डिग्री यानी एनी बैचलर डिग्री जो रहेंगे वो उनके लिए, सभी के लिए लगभग यहाँ पर वैकेंसी है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है लेबोरेटरी अटेंडेंट की। लेबोरेटरी अटेंडेंट की जो पोस्ट है इसमें पे मैट्रिक्स लेवल वन से सैलरी है, ग्रुप सी की पोस्ट है, 18 से 25 साल एज लिमिट है। टोटल यहाँ पर 13 पोस्ट हैं, ठीक है, 13, जिसमें से लेबोरेटरी के लिए और प्लम्बर के लिए। लेबोरेटरी, लेबोरेटरी में इसमें 10th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। डिसिप्लिन यहाँ पर दिया गया है। 10th आपने 50% मार्क्स के साथ पास आउट किया हो, 1 ईयर का एक्सपीरियंस हो, अप्लाई कर सकेंगे। प्लम्बर के लिए भी 10th आपने 50% मार्क्स के साथ पास किया हो, 1 ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस आईटीआई किया हुआ हो, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ आप ये जो वैकेंसी है ये अभी हमने यहाँ पर देख लिया है। आप यहाँ एक मिनट ऊपर में आप देख लीजिए इसको, ये ओवरऑल यहाँ पर टोटल वैकेंसीज और देख लीजिए एक बार। तो टेक्निकल असिस्टेंट ग्रुप बी और laboratory attendant group C. Group B जो टेक्निकल असिस्टेंट है उसमें 60 वैकेंसी है, ग्रुप सी के लिए 13 वैकेंसी है, टोटल 73 वैकेंसी है। कैटेगरीज वाइज आप देख सकते हैं, सैलरी भी आप दोनों के लिए देख सकते हैं जो कि हमने अभी चेक भी की, ठीक है। अब यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन आपको करना है, अदर किसी मोड से यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे। And application fees non refundable application fees है, तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगी। जो भी S C S T candidate हैं, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं, एक्स सर्विस हैं, मैन है एंड वुमेन कैंडिडेट हैं, इनके लिए कोई भी फीस जमा नहीं करनी है, फीस माफ है। सिर्फ अनरिजर्व्ड यानी कि general male candidate and OBC male candidate, इनके लिए तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ पर रखी गई है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेंगे वो आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद हम इसका सिलेक्शन प्रोसीजर और देख लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में आप देखेंगे टेक्निकल असिस्टेंट के लिए, एक मिनट, टेक्निकल असिस्टेंट, तो यहाँ लेबोरेटरी एंड टेक्निकल असिस्टेंट दोनों के लिए रिटन एग्जामिनेशन रहेगा। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए general English, general knowledge, current affairs, aptitude, logical reasoning and subject matter जो भी डिसिप्लिन है उससे रिलेटेड। टोटल यहाँ पर आप सभी के क्वेश्चंस देख रहे हैं, कितने कितने नंबर के क्वेश्चंस आएँगे। एंड लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए भी general knowledge, numerical aptitude, general English, reasoning and subject matter, ठीक है। यहाँ दिया गया है question from the subject matter will be a level यहाँ पर जो आपका जो हमने अभी डिसिप्लिन देखी थी ना, वही सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके रहेंगे। टोटल यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 90 मिनट की टाइमिंग दी जाएगी, टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे, नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, 0.25 मार्क नेगेटिव है, 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहेंगे। एंड आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा वो चेन्नई पुडुचेरी में रहेगा और कहीं नहीं रहेगा, ठीक है। अप्लाई आप कर सकते हैं, इंडियन सिटीजन है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। The applicant must be a citizen of India. Age limit हमने सारी देखी ली है, बर्थ डेट और आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन जनरल कैंडिडेट के लिए नहीं है, रिजर्व कैटेगरीज में आप बिलोंग करते हैं तो आपको रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। तो यहाँ अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए तो एक बार इसका notification चेकआउट कर लीजिएगा आप इसकी ऑफिशियल साइट पर। एंड ये वीडियो अच्छा लगा हो और इसी तरह के वीडियोस के लिए channel को subscribe करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिए। Thank you.